चमकता हुआ चेहरा चाहिए तो लगाई ये चीज कुछी दिनों में बदल जाएगी चेहरे की रंगत दोस्तो आज किस वीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू उपाय लेकर आये हैं जिसकी मदद से चेहरे की चमक वापस लाई जा सकती है दोस्तो सर्दियों में तोचा का अधिक ध्यान रखने की जरुत पड़ती है इस दोरन तोचा का रुखापन काफी बढ़ जाता है दोस्तो बढ़ते पर दोचन अतधिक पसिना खराब खानपान और सरीर में पोसक तत्तों की कमी की कारण लोगों को तोचा समंदी कई तरह की परिसानिया होने लगती है इसकीन प्रोबलम में सबसे ज़्यादा पिंपल्स दाग धबे जुर्यां और जायां आम हो चुकी है इसके कारण चेहरा बेरंग लगने लगता है तो दोस्तो इन सब परिसानियों को दूर करने के लिए आप इन होमेट फैस पैका इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो पहला है घी और नारियल तेल का प्योग दोस्तो चेहरे के लिए घी और नारियल तेल फाइदे मंद है ये तोचा को हैड्रेट रखने के लिए जाने जाते हैं इन दोनों में प्राकृतिक फैट होता है जो तोचाद और आफसोसित हो जाते हैं घी में एंटी एजिंग गुन होते हैं जो इसकीन की बढ़ती उम्र के लक्षनों को कम करते हैं यह तुचा की देख भाल के लिए एक बहतरिन सामगरी है आप इन दोनों का अलग अलग टाइम पर इस्तिमाल करके या इसके अलावा इसे मिक्स करके लगा सकते हैं दुसरा है दोस्तो अरंडी का तेल दोस्तो अरंडी का तेल सकीन के लिए बहत लापकारी मना जाता है रोजाना नहाने से पहले 30 मिनट गर्म अरंडी के तेल से मालिस करने से आपकी तुचा स्वस्त रहेगी यह प्राकृतिक मुस्चराजर के रूप में काम करता है तिसरा है इलोवेरा इलोवेरा में हिलिन और हैड्रेटिन गून होते हैं इसलिए रूखी तुचा के लिए इसका इसका इस्तिमाल कर सकते हैं आप नहाने के बाद एलोवेरा जेल का इस्तिमाल मुस्चराजर के रूप में कर सकते हैं यह आपकी तुचा को नमी परदान करने में करेगा चौथा दोस्तों और सहथ दोस्तों और सहथ भी स्कीन के लिए फाइदे मंद हैं इन दुनों चीजों का फेज मास्क तुचा में नमी बनाए रखने के साथ इसकीन को डैमेज होने से भी बचाता है इसके लिए आप और सहथ को मिलाकर कुछ देर के लिए छोड़ दे फिर रात को सूने से पहले इस पेश्ट को अपने चेहरे पर लगाए पूरी राते से ऐसे ही रहने दे सुबह उठकर चेहरे को ताजे पानी से धोले ऐसा करने से आपके चेहरे पर निखार आने लगेगा तो दोस्तों यह थे चेहरे को गोरा बनाने के घरेले उपाए जनक इगने बुट